Study tips. I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम करेंगे ग्यारह और बारह जुलाई के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs, जो कि सारे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए समान रूप से बहुत ही उपयोगी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के current affairs के सेशन को। आप इस वीडियो को एंड तक देखना, जिससे आपको current affairs के सेक्शन में एक इम्प्रूवमेंट फील हो। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पर पीडीएफ डाल दिया जाता है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके current affairs को रिवीजन कर सकते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो जितने भी जुलाई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं, हम अपने वीडियोज में जो भी मंथ होता है उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डेज होते हैं उसे एक बार रिवीजन जरूर करते हैं, क्योंकि उससे एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। तो विश्व जनसंख्या दिवस यानी कि world population day is celebrated on which day? तो ग्यारह जुलाई को ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। और इस बार इसकी थीम क्या रही है? विश्व जनसंख्या दिवस की थीम क्या रही है? तो अधिकार और विकल्प उत्तर है, चाहे बेबी बूम हो या बस्ट। अधिकार, इतना आप याद रखेंगे, अधिकार और विकल्प उत्तर है। ठीक है, अधिकार और विकल्प उत्तर है, आपको ये याद रखना है विश्व जनसंख्या दिवस की थीम। और जो ये विश्व जनसंख्या दिवस को मनाए जाने का जो शुरुआत किया गया था यूनाइटेड नेशन के द्वारा ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, नाइनटीन एटी नाइन, ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ नवासी से यूनाइटेड नेशन के द्वारा विश्व जनसंख्या दिवस मनाए जाने का शुरुआत किया गया। और ये किस लिए किया गया? तो जो परिवार नियोजन है, ठीक है, फैमिली प्लानिंग है, परिवार नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण के लिए, ठीक है, परिवार नियोजन के प्रति लोगों को अवेयर करने के लिए, लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व जनसंख्या दिवस यू एन के द्वारा ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ नवासी से मनाया जा रहा है। और इस बार भी ग्यारह जुलाई को यह मनाया गया और इस बार इसकी थीम रही अधिकार और विकल्प उत्तर हैं। अच्छा, ये जो विश्व जनसंख्या दिवस है इसके उपलक्ष्य पर इसके उपलक्ष्य पर इसके दिन ही एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी निकल कर आई है कि उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट यानी कि योगी जी द्वारा उत्तर प्रदेश में पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाया गया है, मतलब जनसंख्या नियंत्रण कानून लाया गया है। किस दिन? तो जनसंख्या विश्व जनसंख्या दिवस के दिन। अब इसके बारे में हम लोग देखेंगे, चर्चा करेंगे, इसमें क्या है, इसमें किस तरह की बातें कही गई हैं, इस बिल में क्या क्या बात कहा गया है, कौन से लोग इसके अंतर्गत आएंगे, कौन से लोगों को इससे फायदा होगा, कौन से लोग इसके घाटे में रहेंगे। तो जो यूपी गवर्नमेंट के द्वारा यानी कि योगी योगी सरकार के द्वारा जो पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाया गया है विश्व जनसंख्या दिवस के दिन उपलक्ष्य पर, तो इस पे इस इसके इस कानून के खिलाफ भी ये कंट्रोवर्सी में रहा, बहुत लोग इसके अपोज में भी बोल रहे हैं, बहुत लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो देखेंगे कि इसमें क्या कहा गया है। तो देखिए, rajasthan व मध्य प्रदेश की तरह सूबे में भी, मतलब यूपी में भी दो से अधिक बच्चे वालों को सरकारी नौकरी से दूर रखे जाने की सिफारिश शामिल है। यानी कि इसमें दो से अधिक बच्चे वाले जो होंगे उनको सरकारी नौकरी से वंचित रखा जाएगा, इस पॉपुलेशन कंट्रोल बिल में कहा गया है। ऐसे अभिभावक राज्य सरकार की किसी भी भर्ती में आवेदन नहीं कर सकेंगे। ऐसे गार्जियन जिसके दो या दो से अधिक बच्चे हैं वो राज्य सरकार की किसी भी भर्ती में आवेदन नहीं कर सकेंगे। उन्हें सरकारी योजनाओं के लाभ से वंचित रखा जाएगा। सरकार के द्वारा जो भी योजनाएं, जो भी स्कीम लाई जाती हैं, उनके लाभ से इन लोगों को वंचित रखा जाएगा जिनके दो या दो से अधिक बच्चे हैं। आयोग ने बहुविवाह का भी ध्यान रखा, यानी कि दो या दो से अधिक शादी करने वाले बेशर्म के लिए भी, चलिए ये तो गलत बात है, जो भी है जिसका ये पर्सनल मामला है, पर्सनल मामला है, लेकिन बहुविवाह का भी ध्यान रखा है कि आखिर एक एक शादी कर लिया उससे दो बच्चे हैं, दो शादी कर लिया उससे भी दो बच्चे हैं, तीन शादी कर लिया उससे, लेकिन उसके छह बच्चे हो गए। अब कुल मिलाकर उसके छह बच्चे हो गए, तो ऐसा नहीं है कि उसके दो दो ही जोड़े जाएंगे। अगर आपने दो या दो से अधिक शादी किया है और तीनों पत्नी से या चारों पत्नी से या फिर दो पत्नी से आपके दो से अधिक बच्चे हैं तो भी आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है ना, ये बहुत अच्छी बात है इस कानून को लाए जाने के बाद। अब क्या है कि सभी सरकारी अधिकारियों व कर्मियों से सीमित परिवार का शपथ पत्र लेने तथा नियम तोड़ने पर उनकी पदोन्नति रोके जाने व सेवा से बर्खास्त किए जाने तक की सिफारिश की गई है। यानी कि जो सरकारी अधिकारी होंगे, जो ऑफिसर होंगे, गवर्नमेंट ऑफिसर होंगे, जो एम्प्लॉय है, उससे सीमित परिवार यानी कि आप लिमिटेड परिवार रखेंगे, दो से अधिक बच्चे आपके परिवार में नहीं होंगे, उसका लिया जाएगा उससे शपथ पत्र। और अगर आप नियम तोड़ते हैं तो आपके प्रमोशन को रोका जा सकता है, आपका आपको नौकरी से बर्खास्त भी किया जा सकता है। ऐसा इस कानून में कहा गया है कि ऐसा करेंगे। उसके बाद चलिए देखते हैं कि इस कानून में, ये जो कानून लाया गया है इसमें क्या क्या बातें शामिल है। जिन सरकारी कार्मिकों यानी कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉई है उसका परिवार सीमित रहेगा और वह अपनी मर्जी से नसबंदी कराते हैं तो उन्हें दो अतिरिक्त इंक्रीमेंट, प्रमोशन, आवास योजनाओं में छूट, पी एफ में कमी का कर्मी का कंट्रीब्यूशन बढ़ाने व अन्य लाभ दिए जाने की सिफारिश है। ठीक है, ये बात याद रहेगा कि वो वो गवर्नमेंट एम्प्लॉई जिसका परिवार सीमित है यानी कि दो से अधिक बच्चे उसके नहीं हैं और वो अपनी मर्जी से नसबंदी कराते हैं तो उसे सरकार के द्वारा अतिरिक्त इंक्रीमेंट दिया जाएगा, प्रमोशन दिया जाएगा, आवास योजनाओं में छूट, पी एफ में कर्मी का कंट्रीब्यूशन यानी कि एम्प्लॉय को पी एफ भी बढ़ाया जाएगा। चलिए बात करते हैं कि जो दंपत्ति यानी कि जो ये तो सरकारी नौकरी का बात हो गया जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, लेकिन जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है उसका भी परिवार सीमित है और वो भी मर्जी से नसबंदी कराते हैं तो उसको पानी, बिजली, गृह मतलब होम वाटर वाटर या फिर इलेक्ट्रिसिटी जो जो टैक्स लगता है या फिर अन्य किसी प्रकार के जो टैक्स लगते हैं उसमें उसे छूट दी जाएगी। ठीक है, अच्छा उसके बाद क्या है कि अगर आप दो से अधिक बात किया गया, लेकिन अगर आप एक संतान पर ही मर्जी से नसबंदी कराते हैं तो आपको बीस साल तक मुफ्त इलाज, शिक्षा, बीमा के साथ नौकरियों में भी आपको वरीयता प्रायोरिटी दी जाएगी। ठीक है, एक संतान वाले दंपत्ति को सरकारी नौकरी में चार इंक्रीमेंट तक मिल सकते हैं, बहुत बड़ी बात है।
गरीबी रेखा के नीचे निवास करने वाले ऐसे दंपत्ति के लिए, जो ऐसे दंपत्ति गरीबी रेखा के नीचे हैं और उसके एक संतान ही है, तो उसके बेटा अगर है तो अस्सी हजार रुपये और बेटी है तो एक लाख रुपये उसको एक बार में दिया जाएगा। चलिए ये बात हो गया। और भी कुछ बातें हैं कि यदि मान के चलिए कि अगर किसी का एक बेबी हुआ फर्स्ट में और सेकेंड बार उसके जुड़वा बच्चे हो गए या फिर दो या दो से अधिक बच्चे हो गए तो उनको एक ही माना जाएगा। ये भी आपका कंफ्यूजन यहां से दूर हो गया, ठीक है। तीसरे बच्चे को आप गोद ले सकते हैं, दो बच्चे आपके हैं, तीसरे बच्चे को आप गोद ले सकते हैं। उसके बाद किसी बच्चे की असमय मृत्यु, यानी कि टाइम पे इसी तरह से किसी गलत किसी कारणवश अगर किसी बच्चे की मृत्यु हो जाती है तो तीसरा बच्चा कानून के दायरे से होगा बाहर, जो कानून आएगा उससे तीसरा बच्चा बाहर होगा। चलिए बात करते हैं कि सरकार को कानून लागू करने के लिए राज्य जनसंख्या कोष बनाना होगा। ये कानून लागू करने के लिए सरकार को राज्य जनसंख्या कोष बनाना होगा। स्कूल में स्कूल का स्कूल में जो सिलेबस होंगे उसमें जनसंख्या नियंत्रण का भी अध्याय शामिल होगा, यानी कि बर्थ कंट्रोल का भी अध्याय शामिल होगा, जिससे कि जिससे कि अभी से स्कूल से ही लोग अवेयर होएं, बच्चे अवेयर होएं कि जनसंख्या कितना जरूरी है बर्थ कंट्रोल का, कि किसी भी देश के डेवलपमेंट में, किसी भी एरिया के, किसी भी रीजन के डेवलपमेंट के लिए जनसंख्या नियंत्रण बहुत जरूरी है। इस बार विश्व जनसंख्या दिवस पर जब देखा गया तो भारत का जनसंख्या एक सौ एक सौ तीस करोड़ से भी अधिक का अनुमान लगाया जा रहा है कि एक सौ तीस करोड़ से भी अधिक, यानी कि हम जो है चाइना के बाद दूसरे स्थान पर है। अगर इस बार जनगणना हुआ तो ये कहा जा ये कहना मुश्किल है कि हम लोग दूसरे स्थान पर रहेंगे, एक स्थान पर भी, फर्स्ट स्थान पर भी पहुंच सकते हैं। इसलिए बर्थ कंट्रोल करना बहुत जरूरी है और इस तरह के कानून सर प्रत्येक राज्य के द्वारा अब लाए जाने की बहुत आवश्यकता है, ठीक है। तो ये बात हो गया जनसंख्या विश्व जनसंख्या दिवस पर जो योगी सरकार द्वारा जो जनसंख्या नियंत्रण बिल लाया गया है दो हज़ार इक्कीस वाला, उसके बारे में हम लोगों ने बात किया। अब देखते हैं कि कोपा अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब किस टीम ने जीता। तो अर्जेंटीना के द्वारा कोपा अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीत लिया गया है, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे के बाद, उन्नीस सौ तिरानवे के बाद ये खिताब अर्जेंटीना के द्वारा जीता गया और इसने इस इसमें किसको हराया, तो ब्राजील की टीम को हराया, ठीक है। फाइनल में इसने ब्राजील की टीम को हराया और अर्जेंटीना के लियोनल मेसी का लियोनल मेसी अर्जेंटीना की ओर से खेलने खेल रहे थे, ठीक है। अगला बात करते हैं ट्विटर ने भारत में किसे शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया। Whom did Twitter appoint as its grievance officer in India. तो अभी हम लोगों ने देखा कि जो नया I T law आया है उसके तहत जितने भी सोशल मीडिया कंपनीज हैं उसको भारत में भारत के ही नोडल अधिकारी, शिकायत अधिकारी अपॉइंट करने होंगे, ठीक है। तो सारे कंपनी, सारे सोशल मीडिया जो कंपनीज हैं उन्होंने कर दिया और अभी ट्विटर ने भी इसको मान लिया है। और ट्विटर का जो जेरेमी कैसल था भारत में शिकायत अधिकारी, इसको हटाकर भारत के ही शिकायत भारत के ही शिकायत अधिकारी यहाँ पर नियुक्त किया गया, जिसका नाम है विनय प्रकाश। क्या है? इसका नाम है विनय प्रकाश। वहीं स्मृति प्रिया फेसबुक के फेसबुक ने इसे भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है और पारेश बिलाल ने पारेश बिलाल को व्हाट्सएप ने भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है। कर्नाटक में नए राज्यपाल के रूप में किन्होंने शपथ लिया? अभी जो मंत्रिमंडल मोदी मंत्रिमंडल टू पॉइंट ज़ीरो यानी कि मंत्रिमंडल का जो विस्तार हुआ उसके जस्ट पहले आठ राज्यों के नए राज्यपाल राज्यपाल राष्ट्रपति के द्वारा, माननीय राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए गए। तो उन राज्यपालों का जो अब शपथ लेना स्टार्ट किए हैं, तो कर्नाटक में नए राज्यपाल के रूप में किन्होंने शपथ लिया? तो थावरचंद गहलोत कर्नाटक के राज्यपाल बने हैं। थावरचंद गहलोत कर्नाटक के राज्यपाल बने हैं। वहीं pre P S Sreedharan Pillai P S Sreedharan Pillai Goa के राज्यपाल बने हैं। रमेश बैस jharkhand के बने गए बने हैं। तो आपको इसे याद रखना है। मगन मंगू भाई छगन भाई मंगू भाई छगन भाई मध्य प्रदेश के बने। ये चार हो गया और चार के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। हरियाणा, हरियाणा का बना है बंडारू दत्तात्रेय, बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा का बंडारू दत्तात्रेय। हिमाचल प्रदेश का बना है राजेंद्र विश्वनाथ, राजेंद्र विश्वनाथ कार्लेकर, ठीक है। और उसके बाद त्रिपुरा के बने हैं, त्रिपुरा के बने हैं सत्यदेव नारायण आर्य। त्रिपुरा के नए राज्यपाल कौन बने? सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य। और मिजोरम के बने हैं, मिजोरम के हरिबाबू कंपभाती, हरिबाबू कंपभाती, इसको आपको याद रखने हैं। वहीं देखिए S J V N L यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड, जो सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड है उसका एक पन बिजली परियोजना है अरुण, ठीक है। S J V N L signed an agreement with which country for hydro electric project Tarun and their development, यानी कि पन बिजली परियोजना अरुण के विकास के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो S J V N L ने इसके विकास के लिए नेपाल के साथ एक एग्रीमेंट पर साइन किया है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि विंबलडन पुरुष एकल का खिताब किसने जीता। अभी अभी विंबलडन पुरुष एकल हुआ, ठीक है, तो इसमें दुनिया के नंबर वन के खिलाड़ी नोवाक जोकोविक, जो कि सर्बिया से आते हैं, सर्बिया के हैं, सर्बिया के हैं, और इन्होंने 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 फिर से विंबलडन पुरुष एकल का खिताब इन्होंने जीत लिया, ठीक है, इन्होंने जीत लिया। बहुत ही बड़ा अपडेट है। और ये जो इसका विंबलडन टाइटल है, मतलब ये विंबलडन कितने बार जीते हैं, तो ये इसका छठवां खिताब है, ठीक है, छठवां बार ये विंबलडन खिताब को जीते हैं। और इन्होंने हराया किसको? तो इन्होंने हराया मैटियो बार्टेनी को, ठीक है, मैटियो बार्टेनी को, और ये इटली से थे, ठीक है, इटली से थे। इन्होंने हराया फाइनल में, इसको हराकर नोवाक जोकोविक ने विंबलडन पुरुष एकल का खिताब जीत लिया। वहीं यहां पर आप देख रहे होंगे समीर बनर्जी, ये समीर बनर्जी हैं, ठीक है, समीर बनर्जी। और इन्होंने विंबलडन में लड़कों का एकल खिताब यानी कि बॉयज सिंगल्स में, बॉयज सिंगल्स को इन्होंने जीता है। किसने? समीर बनर्जी ने। और हराया किसको? विक्टर लिलोव। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं ग्रैंड स्लैम्स की, ठीक है, ग्रैंड स्लैम्स टूर्नामेंट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि आपको याद रखने बहुत जरूरी है। चलिए एक बार इसे देख लेते हैं। जो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं टेनिस के, उसका आपको क्रम याद रखना है। ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले होता है, ठीक है, उसके बाद होता है फ्रेंच, ऑस्ट्रेलिया के बाद ऑस्ट्रेलियन ओपन के बाद होता है फ्रेंच ओपन, उसके बाद होता है विंबलडन ओपन और उसके बाद होता है यू एस ओपन। मतलब चार ग्रैंड स्लैम क्या बोलते हैं टूर्नामेंट होते हैं टेनिस के, और इसके क्रम इस प्रकार है: ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विंबलडन, विंबलडन और यू एस ओपन, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। इन चारों ग्रैंड स्लैम कभी कभी क्वेश्चन में क्रम भी पूछ लिए जाते हैं, क्वेश्चन में क्रम भी इसके पूछ लिए जाते हैं। तो बात करते हैं जो इस बार दो हज़ार इक्कीस में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था उसमें मेंस एक मेंस सिंगल्स का खिताब नोवाक जोकोविक ने ही जीता। चलिए देखते हैं कि नोवाक जोकोविक इस तरह से जीते जा रहे हैं। और इसमें वुमेन सिंगल का खिताब किसने जीता था? जो फर्स्ट ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था उसमें वुमेन सिंगल्स का खिताब जीता था नाओमी ओसाका, जो कि जापान से है, ठीक है, Naomi Osaka. French French Open को किसने जीता? फिर से नोवाक जोकोविक, फिर से नोवाक जोकोविक, है ना, नोवाक जोकोविक। और ये सर्बिया के हैं, पहले ही बता दिया। और ये फ्रेंच ओपन में किसने जीता था? वुमेन सिंगल का खिताब किसने जीता था? बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अभी नए नए जो एग्जाम होगा उसमें क्वेश्चन ये बनेगा। Barbora Krejcikova, Barbora Krejcikova women single का खिताब इसने जीता था फ्रेंच में। वहीं अभी हुआ है विंबलडन, और विंबलडन में भी फिर से नोवाक जोकोविक, नोवाक जोकोविक नाम याद रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोवाक जोकोविक विंबलडन को भी इसने जीत लिया है। और इसमें वुमेन सिंगल का खिताब किसने जीता है? तो एस्ले बार्टी, एस्ले बार्टी ने जीता है वुमेन सिंगल का खिताब, जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। तो ये यहां से बात हो गया। वहीं बात करते हैं कि जो ये पूछा जाता है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलियन और यू एस ओपन, जो ऑस्ट्रेलियन और यू एस ओपन है ये खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर, हार्ड कोर्ट पर ये भी पूछा जाता है। वहीं फ्रेंच खेला जाता है, फ्रेंच मिट्टी कोर्ट पर, मतलब मिट्टी क्ले में खेला जाता है, ठीक है। और वहीं विंबलडन खेला जाता है घास के मैदान पर, ठीक है। ये बात हो गया यहां से। अब देखते हैं कि अठारह दुर्गम दर्रों को, यानी कि बहुत ही बहुत ही डेंजरस दर्रों जो पासेज हैं उसको फतह करने वाली विश्व की पहली महिला बाइकर कौन बन गई? सोलो ये क्या किया, अकेले बाइक से इन सारे दर्रों को पास करने वाली, अठारह दर्रों को पास करने वाली बन गई हैं। इसका नाम है कंचन उगुसांदी। कंचन उगुसांदी बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी हमने बताया था कि जो पहला होता है, फर्स्ट होता है विश्व में या फिर इंडिया में, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चन, जो कि एग्जाम रिलेवेंट होता है। एग्जाम में क्वेश्चन यहां से बनने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। तो कंचन उगुसांदी जो है वो अट्ठारह दुर्गम दर्रों को फतह करने वाली विश्व की पहली महिला बाइकर बन गई है। तो यहां पर देखिए एरिक गारसेटी, एरिक गारसेटी जो ऑप्शन में आया है, इसको आपको इसलिए याद रखना है क्योंकि देखो अमेरिका की अमेरिका का अमेरिका का जो राजदूत है भारत में, अमेरिका का राजदूत भारत में अभी अभी जो बाइडन के द्वारा नियुक्त किया गया है एरिक गारसेटी को, एरिक गारसेटी को। वहीं यहाँ पर देखिए टासी यांगजोम, टा, टासी यांगजोम जो है, टासी यांगजोम ये पहली महिला बनी है, पहली महिला बनी है जो कि अरुणाचल प्रदेश से हैं, पहली महिला बनी है एवरेस्ट को, एवरेस्ट को फतह करने वाली, ठीक है। चलिए वहीं पर बात करते हैं मिताली राज की। तो मिताली राज जो है दस हजार इंटरनेशनल रन पूरा करने वाली, दस हजार इंटरनेशनल रन पूरा करने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी है मिताली राज। चलिए वहीं अगले क्वेश्चन पर देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन है। डॉक्टर पी के वारियर, ठीक है, पी के वारियर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और इनका निधन हो गया है। तो आपसे अगर ऑबिचुअरी सेक्शन में निधन में पूछा जाएगा तो आपको नाम दे दिया जाएगा, उसके ऑक्यूपेशन वो कौन थे ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये एक प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य थे, प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य थे जिनका निधन हाल ही में हो गया है। सौ वर्ष के थे, ठीक है, सौ वर्ष के थे ये, इसको आपको याद रखना है, पी के वारियर आयुर्वेदाचार्य। अगला देखिए हम लोग आज करेंगे, आज से हम लोग अपने current affairs के सेक्शन में टॉप वन लाइनर भी देखेंगे उस डेज से रिलेटेड। तो आज के टॉप वन लाइनर के रूप में हम देखने वाले हैं कौन कौन से हैं। चलिए इसको जल्दी से सरसरी निगाह से देख लेते हैं। किस बीमा कंपनी ने व्यक्तिगत तत्काल वार्षिक योजना सरल पेंशन लॉन्च किया है? तो आपको अगर पूछे सरल पेंशन किसने लॉन्च किया है, एल आई सी। आई सी सी के सी ई ओ पद से किसने इस्तीफा दे दिया? ये revision revision point of view से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको बहुत फायदा, आपको बहुत हेल्प मिलेगा। एग्जामिनेशन में आप जाएंगे तो एक कॉन्फिडेंस लेकर जाएंगे। तो आई सी सी के सी ई ओ पद से किसने इस्तीफा दिया? मनु साहनी ने, ठीक है, मनु साहनी ने दिया। और अब इसे इसके जगह पर किसको बनाया गया, मैंने बताया था, आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में। भारतीय सेना ने पावर सैल्यूट पहल के लिए किस bank के साथ समझौता किया है? पावर सैल्यूट, ठीक है, पावर सैल्यूट जो है किस bank के साथ? एक्सिस bank के। मैंने इसे भी बताया था, मैंने इसे भी बताया था। किसने वर्ष दो हज़ार इक्कीस की स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता, नेक्स्ट दो हज़ार इक्कीस का स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता किसने जीता? जैला एवांट गार्डन ने। किसने जीता? जैला एवांट गार्डन ने। Bharat Dynamics Limited, Bharat Dynamics Limited ने भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन airforce के साथ कितने करोड़ रुपए का समझौता किया है? भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने इंडियन airforce के साथ किया है चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का समझौता। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस यानी कि एक्वाकल्चर डे, ठीक है, एक्वा फार्मिंग बोल सकते हैं आप इसे। तो नेशनल एक्वा फार्मिंग डे किस दिन मनाया जाता है? दस जुलाई को मनाया जाता है। ग्यारह जुलाई को कौन सा डे मनाया गया? विश्व जनसंख्या दिवस। और इसका थीम क्या रहा था ये भी हम लोग देखें। और इस बार कौन से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डे, इंपॉर्टेंट बात आई वो भी हम लोगों ने देखा कि उत्तर प्रदेश में क्या हुआ। किस देश ने हेल्मा पी नामक laser operated anti drone system का परीक्षण किया? तो आपको ये याद रखना है, हेल्मा पी, हेल्मा पी नामक Laser operated anti drone system का परीक्षण फ्रांस के द्वारा किया गया है। फन एटी एटी फन एटी एट का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो फन एटी एट का ब्रांड एम्बेसडर आपको इसे याद रखना है डेरेन सैमी को। फन एटी एट का ब्रांड एम्बेसडर डेरेन सैमी को नियुक्त किया गया है, वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं। किस राज्य में कोविड नाइन्टीन का कप्पा वेरिएंट पाया गया? उत्तर प्रदेश में, ठीक है, उत्तर प्रदेश में कप्पा वेरिएंट पाया गया। क्रमिक प्रशासन और शासन सुधारों में सहयोग के लिए, क्रमिक प्रशासन और शासन सुधारों में सहयोग के लिए भारत ने किसके साथ समझौता किया है? गैम्बिया के साथ भारत ने समझौता किया है। किस राज्य ने अपने सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा की है? विंबलडन टेनिस का टेनिस महिला एकल का खिताब किसने जीता? मैंने अभी बताया, एस्ले बाटी ने। डॉक्टर पी के वारियर का निधन हो गया, एक प्रसिद्ध आयुर्वेदिक चिकित्सक थे, आयुर्वेदाचार्य थे। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस दस जुलाई को मनाया जाता है। भारत में अमेरिकी राजदूत में किसे नियुक्त किया गया? तो ये है आपका गारसेटी साहब, ठीक है, गारसेटी साहब। अब है किस राज्य की तिलारी संरक्षण रिजर्व में किंग कोबरा को देखा गया? तिलारी संरक्षण में किंग तिलारी संरक्षण रिजर्व, ठीक है, तो ये महाराष्ट्र की है और यहाँ किंग कोबरा देखा गया है, ठीक है। दुनिया का सबसे पुराना आभूषण कहाँ पहुंच गया? ठीक है, जर्मनी में। वहीं बात करते हैं टोक्यो ओलंपिक के ज्यूरी के रूप में किसे चुना गया? टोक्यो ओलंपिक में पवन सिंह को ज्यूरी मेंबर्स के रूप में चुना गया है। टोक्यो ओलंपिक होने वाला है दो हज़ार इक्कीस में, अभी इस बार होने वाला है, जुलाई से अभी स्टार्ट होने वाला है, तेईस जुलाई से, तो इसमें ज्यूरी के रूप में पवन सिंह को नियुक्त किया गया है। अठारह दर्रों को फतह करने वाली पहली महिला बाइकर कौन बनी है? कंचन उगुसांदी। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रही है rights and choice are the answer. आपको याद रखना है rights and choice are the answer, ठीक है। किस राज्य में अंटार्कटिका के पौधे ब्रायम भारतीएंसिस का प्रजाति पाया गया? तो पंजाब के वैज्ञानिकों के द्वारा इसे खोजा गया, तो पंजाब याद रखेंगे। भारत ने किस राज्य के मदुरै चमेली के फूल को अमेरिका और दुबई में निर्यात किया? तो ये है मदुरै चमेली फूल तमिलनाडु की है और इसे अमेरिका और दुबई में निर्यात किया गया है। तो ये रहा हमारा आज का इंपॉर्टेंट current affairs. आप हमारे, अगर आपको ये कंटेंट, आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और चैनल को शेयर करें। लोगों को बताएं कि यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों के लिए क्लासेस लाए जा रहे हैं और जो कि आपके एग्जामिनेशन को क्रैक करने में थोड़ा सा अगर हमारा कंट्रीब्यूशन रहेगा तो हमें बहुत खुशी होगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन, जो भी वीडियोज अपलोड होगा उसके नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तब तक के लिए आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नए current affairs के साथ। तब तक आप पढ़ते रहें और अपने प्रिपरेशन को पुख्ता करते रहें।